हाय दोस्तों, welcome back to my channel. और दोस्तों आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करूंगी, वो है कि क्या आप अपने बच्चों को cow milk, गाय का दूध पिला सकते हो या नहीं। वेल, uh, मैंने बहुत सारे पेरेंट्स को ये सवाल उठाते देखा है एंड uh, सवाल जो है वो बहुत जेन्युइन भी है, क्योंकि cow milk जो है वो बहुत ही आसानी से मार्केट में अवेलेबल होता है and compare to formula milk बहुत चीप भी होता है, सस्ता भी होता है। इसलिए सारे ही पेरेंट्स के मन में ये सवाल तो आता ही है कि क्या हम अपने baby को cow milk स्टार्टिंग से दे सकते हैं, newborn बच्चों को हम cow milk पिला सकते हैं या नहीं। सो, दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको एक बात बताना चाहूँगी कि मदर्स फीड से अच्छा बच्चों के लिए कुछ भी नहीं है। तो अगर आपके पास ऑप्शन है, अगर आपके पास ब्रेस्ट फीड अभी भी है, अच्छा है, तो आप ब्रेस्ट फीड ही दें। बट अगर किसी भी रीज़न से माँ का दूध आना कम हो जाए, ब्रेस्ट फीड कम हो जाए, तो आप अपने baby को formula milk दें उसका as a supplement. But cow milk में जो प्रोटीन की मात्रा होती है ये सबसे बड़ा रीज़न है। प्रोटीन की मात्रा इतनी ज़्यादा हाई होती है और छोटे बच्चों का जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो बहुत ही पुअर होता है, क्योंकि अंडर डेवलप्ड होता है, डेवलपिंग स्टेज पे होता है। अब इतनी हाई प्रोटीन की मात्रा छोटे बच्चों का डाइजेस्टिव सिस्टम नहीं ले पाता, वो उसको डाइजेस्ट नहीं कर पाते और जब वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते तो बच्चों की तबीयत ख़राब होने की चांसेस जो होती है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इसलिए दुनिया में कोई भी पीडियाट्रिशियन हो या कोई भी डॉक्टर हो, हमेशा से यही सजेशन दिया है कि आप अपने बच्चों को cow milk जो है वो एक साल के बाद ही इंट्रोड्यूस करें। यहाँ पे मैं आपको एक और टिप बताना चाहूँगी, माँ के दूध में जो प्रोटीन की मात्रा होती है वो होती है सिर्फ एक percent, one percent, but cow milk में जो प्रोटीन की मात्रा होती है वो होती है तीन परसेंट। तो आप देख सकते हैं कि कितना डिफरेंस है मदर्स milk में या फिर formula milk में और cow milk में। तो प्रोटीन मात्रा बहुत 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 हाई है, आप अपने baby को cow milk ना दें। इसके अलावा दोस्तों cow milk में आयरन नहीं होता एंड आप ये खुद सोच सकते हैं कि अगर आपके बच्चों को आयरन का सप्लीमेंट ना मिले एक साल तक तो आपके बच्चों के लिए कितना हानिकारक है। वेल, अगर आपके baby की बॉडी में आयरन का सप्लीमेंट नहीं जाएगा तो आपका baby का जो बॉडी है वो ब्लड बनाना कम कर देगा एंड ब्लड की अगर डेफिशिएंसी होने लगी किसी ह्यूमन बॉडी में तो बॉडी में हीमोग्लोबिन जो है वो बहुत कम हो जाएगा, जो कि बच्चों के लिए सही नहीं है। उसके अलावा दोस्तों cow milk में विटामिन सी नहीं होता एंड अगेन आप सोच सकते हैं अगर आप अपने baby को एक साल तक विटामिन सी ना दें तो आपकी baby का जो इम्यून सिस्टम है वो बहुत ही ज़्यादा स्लो हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा। और अगर baby का इम्यून सिस्टम डेवलप नहीं हुआ तो बच्चों को इलनेस होने की चांसेस जो होती हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं। बच्चों की जल्दी तबीयत ख़राब होती है, सर्दी होती है, खांसी होती है। तो विटामिन सी तो बच्चों के लिए मस्ट है। उसके अलावा दोस्तों cow milk में बिकॉज मैं जैसे जैसे कि मैंने आपको बताया कि आयरन नहीं रहता, तो baby में आयरन डेफिशिएंसी हो जाती है, बच्चों में एनीमिया होने की चांसेस जो होते हैं वो बढ़ जाती हैं। एंड uh, बच्चों का जो किडनी होता है वो ऑलरेडी इमेच्योर होता है। एंड अगर baby के बॉडी में आप इतना हाई लेवल का प्रोटीन देंगे या जो मिनरल cow milk में अवेलेबल है वो मिनरल्स अगर आपकी baby की बॉडी में जाएगा तो बच्चों का जो इमेच्योर किडनी होता है वो उस पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस पड़ता है। एंड अगर आपकी baby का तबीयत ख़राब चल रहा है, उनको बुखार है या सर्दी खांसी है या डायरिया है, तो इस पे और भी ज़्यादा जो है वो स्ट्रेस पड़ेगा, किडनी पे और भी ज़्यादा जो है वो स्ट्रेस पड़ेगा और उनकी तबीयत जो ख़राब है वो और भी सिवियर होने की चांसेस जो होती हैं वो बढ़ जाती हैं। और बच्चों में जब आयरन डेफिशिएंसी हो जाता है तो स्टमक के अंदर जो लाइनिंग है वो सीधा अफेक्ट होती है, बच्चों का इंटेस्टाइन अफेक्ट होता है। एंड जब यहाँ पे बच्चों का स्टमक अफेक्ट होता है, बच्चों का इंटेस्टाइन अफेक्ट होता है, तो यहाँ पे चांसेस बढ़ जाते हैं बच्चों के स्टूल से ब्लड आने के। तो जैसा कि मैंने आपको बताया ये सारे ही बहुत ही ज़्यादा हानिकारक साउंड करते हैं, इसलिए सारे ही डॉक्टर्स बोलते हैं कि बच्चों को cow milk बिल्कुल ना दें। एंड cow milk में जो फैट होता है वो भी बच्चों के लिए बिल्कुल हेल्दी नहीं होता। तो इन सारे ही रीजंस के वजह से एक साल तक आप अपनी baby को cow milk बिल्कुल ना दें। एक साल के बाद आप अपनी baby को cow milk दे सकते हैं। वेल, दोस्तों यहाँ पे भी मैं आपको बताना चाहूँगी, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको बताया cow milk में आयरन नहीं होता, विटामिन सी नहीं होता, प्रोटीन की मात्रा बहुत हाई होती है। तो एक साल के बाद जो आप अपने baby को सॉलिड फूड दें तो यहाँ पे आपको जो सप्लीमेंट आपको cow milk में नहीं मिलता वो आपको सॉलिड फूड में इंक्लूड करना पड़ेगा। जैसे फॉर एग्जांपल आप अपनी baby को सीरियल्स दे सकते हैं, वेजिटेबल्स दे सकते हैं, फ्रूट्स दे सकते हैं, ताकि आपके baby का जो डाइट हो वो बैलेंस हो जाए। यहाँ पे अगर आपको आयरन एंड विटामिन सी नहीं मिल रहा तो सॉलिड फूड से आपकी आपके baby को वो जो डाइट है वो बैलेंस हो जाए। अगर आप अपने baby को एक साल के बाद cow milk जो है वो इंट्रोड्यूस कर रहे हैं तो सडनली आप बहुत ज़्यादा cow milk क्वांटिटी जो है वो भी आप इंट्रोड्यूस ना करें। एंड जो रिकमेंडेड है मतलब एक दिन में अराउंड 32 आउंस से 36 आउंस तक आप अपनी baby को cow milk दे सकते हैं। एंड उससे ज़्यादा अगर आप अपनी baby को cow milk देंगे तो उसमें भी आ, क्या होता है कि cow milk में कैलोरीज बहुत ज़्यादा होती है। अब baby को अगर आप कैलोरीज बहुत ज़्यादा देंगे तो उससे क्या होता है बच्चों को बच्चों का जो एपिटाइट होता है वो बहुत ही ज़्यादा स्लो होता है और बच्चे खाना खाना कम कर देते हैं। और जब बच्चे खाना खाना कम कर देते हैं तो ऑब्वियसली बच्चे सॉलिड फूड जो है वो लेना कम कर देते हैं। एंड अगेन baby की बॉडी में जो सप्लीमेंट्स जाने चाहिए, जो वाइटामिन जाने चाहिए, वो baby के बॉडी को रिसीव नहीं हो पाता। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप cow milk इंट्रोड्यूस कर रहे हैं एक साल के बाद तो वहाँ पे भी आपको लिमिट में ही स्लोली एंड ग्रेजुअली ही इंक्रीज़ करना है, बट वो भी आप अपनी पीडियाट्रिशियन से चेक करने के बाद ही इंक्रीज़ कीजिए। एंड uh, दोस्तों यहाँ पे मैंने cow milk के बारे में बताया, बट सिर्फ cow milk ही नहीं, आप अपने baby को बकरी का दूध भी नहीं पिला सकते, भैंस का दूध भी नहीं पिला सकते, एंड नॉर्मल जो पैकेट milk मार्केट में अवेलेबल होते हैं आप वो भी नहीं पिला सकते। सिर्फ दो ऑप्शन है आपके पास, breastmilk या formula milk. एक साल के बाद आप अपने baby को पिलाएं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट अगेन पीडियाट्रिशियन से चेक करने के बाद पिलाएं। सो, दोस्तों ये था आज का वीडियो बच्चों के cow milk पे ऊपर ही। आई होप कि आपको आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा। अगर आपको आज का वीडियो सही लगा तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे वीडियो पे कमेंट कीजिए और इस वीडियो को सारे ही दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। दोस्तों अगर मेरे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो इसी के साथ मैं आज का वीडियो ख़त्म करती हूँ और मिलती हूँ आपको अपने अगले वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।